Hello student, welcome to Quiver96. मैं नीतीश सर आप सभी का अपने चैनल Quiver96 में स्वागत करता हूं। साथ ही साथ H A K I C inter college में भी स्वागत करता हूं। स्टूडेंट, आज हम लोग ईर्थ क्लास के अंतर्गत Science सब्जेक्ट से संबंधित बातें करेंगे, जिसमें हम लोग फर्स्ट लेसन पढ़ रहे हैं। फर्स्ट लेसन में हम लोग मानव निर्मित वस्तुओं की उपयोगिता पढ़ रहे थे, जिसमें हम लोग संश्लेषित रेशे, कृत्रिम वस्त्र, औषधियाँ, ये सब सारी चीज़ें जाने थे। आज हम लोग जानेंगे भवन निर्माण में, भवन निर्माण में जो कि मानव निर्मित वस्तुओं की क्या उपयोगिता है, इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं। भवन निर्माण, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, कुछ मटेरियल का इमेज बना हुआ है। मनुष्य पहले मिट्टी व पेड़ों की डंडियों व पत्तियों की सहायता से अपने घर का निर्माण करता था। स्टूडेंट आप लोग देख पा रहे होंगे, मनुष्य अपने पहले जो घर बनाता था वह मिट्टी, पेड़ और पेड़ की डंडियों अर्थात उसके डाली, टहनियों, पत्ती की सहायता से अपना घर का वो निर्माण करता था। परंतु अब क्या है, समय के साथ मनुष्य ने ईंट, सीमेंट, ईंट, सीमेंट, बालू, लोहे के गाटर, कांच, लकड़ी आदि चीज़ों का निर्माण किया। समय के साथ मनुष्य बदलता गया और फिर क्या, किसका किसका निर्माण किया, ईंट का, सीमेंट का, बालू, लोहे के गाटर अर्थात सरिया, कांच, लकड़ी आदि चीज़ों का निर्माण किया। भवन बनाने का कार्य सरल हो गया। और फिर क्या हो गया, जो भवन बिल्डिंग बनाने का जो कार्य रहा वो क्या हो गया, सरल हो गया तथा भवन पहले से अधिक मजबूत और लगने लगे। पहले से क्या हो गया, मजबूत और लगने लगे, अर्थात मजबूत जो उनका मजबूती है वो बढ़ गया, अच्छा भी दिखने लगे। फिर इस तरह से मनुष्यों के अंदर बदलाव आता गया। आज जो आप देख पा रहे हैं वो एक फैक्ट है कि आज कंक्रीट, गिट्टी, बालू, सीमेंट, इस तरह से कुछ मटेरियल प्रयोग करके लोग आज मकान का निर्माण करते हैं। होपफुली सभी को ये चीज़ें समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। ईंटों व सीमेंट से बनी दीवारें भवन को मजबूती प्रदान करती हैं। इसमें क्या है, जो ईंटों और सीमेंट से बनी हुई दीवारें होती हैं वो भवन को क्या करती हैं, मजबूती प्रदान करती हैं। दीवार, स्लैब तथा फर्श आदि बनाने के बाद कुछ दिनों तक लगातार पानी का छिड़काव करने से मकान या भवन अधिक मजबूत बन जाते हैं। क्या होता है कि जब मकान, दीवार, फर्श हो जाता है, एकदम क्लीन हो जाता है, तो क्या करते हैं कि कुछ दिनों तक लगातार पानी का छिड़काव करने से मकान जो भवन होता है अधिक मजबूत बन जाते हैं। क्या होता है कि उस पर पानी का छिड़काव करते हैं, जिससे जो उनके मटेरियल कंक्रीट होते हैं छोटे छोटे वो आपस में इस तरह से जुड़ जाते हैं और भवन को बहुत ही ज़्यादा क्या कर देते हैं, मजबूत कर देते हैं। बिल्डिंग जो होता है बहुत ही ज़्यादा मजबूत हो जाता है। नेक्स्ट हम लोग कुछ और वस्तुओं के बारे में देखेंगे जिनकी क्या उपयोगिता है हमारे जीवन में। वो हैं प्लास्टिक। क्या है? प्लास्टिक। प्लास्टिक का भी हमारे जीवन में बहुत बड़ा योगदान है। ऐसे मैं बताना चाहूँगा कि वैसे तो दुनिया में कोई ऐसी वस्तु नहीं है जिसका कहीं लाभ है तो कहीं हानि भी है। हम लोग पॉजिटिव चीज़ों को लेकर के चलते हैं। हम दैनिक जीवन में अनेक प्रकार की वस्तुओं का उपयोग करते हैं। दैनिक जीवन में अपने डेली के लाइफ में अनेक प्रकार की वस्तुओं का उपयोग करते हैं, जिनमें से कुछ जैसे बाल्टी, मग, दांत साफ करने का ब्रश आदि वस्तुएँ प्लास्टिक की बनी होती हैं। और जितना भी आप डेली लाइफ में वस्तुएँ इस्तेमाल करते हैं उसमें क्या है, मग है, बाल्टी है, दांत साफ करने का ब्रश है, ये सब वस्तुएँ किसकी बनी होती हैं? प्लास्टिक की बनी होती हैं। तो प्लास्टिक आपके जीवन में क्या कर रहा है? सहयोग कर रहा है अपने द्वारा। और ये सब क्या है? एक मानव निर्मित वस्तु है। ठीक है स्टूडेंट, आगे बढ़ते हैं। अब आप लोग देख पा रहे हैं कि नीचे क्या लिखा है। अतः हम कह सकते हैं कि वर्तमान युग वर्तमान युग प्लास्टिक का है। आप कह सकते हैं कि जो वर्तमान युग है वो किसका है? प्लास्टिक का है। वर्तमान युग में प्लास्टिक एक आवश्यकता है। वर्तमान युग में क्या है? प्लास्टिक एक आवश्यकता है। कोई क्षेत्र इससे अछूता नहीं है, अर्थात कोई भी ऐसा क्षेत्र एरिया नहीं है कि जो प्लास्टिक नहीं है, जहाँ पे प्लास्टिक नहीं है, जिस क्षेत्र में प्लास्टिक का उपयोग नहीं होता है। ठीक है, आगे आप लोग देख पा रहे होंगे टेफ्लॉन, टेट्रेफ्लोरो, टेट्रेफ्लोरो इथिलीन पॉलीमर, इसका जो द्रवणांक बहुत ऊंचा होता है। ये कुछ प्लास्टिक के नाम हैं, जैसा कि आपने देखा टेफ्लॉन, टेट्रेफ्लोरो इथिलीन पॉलीमर। इसका क्या है, जो द्रवणांक होता है बहुत ऊंचा होता है, जिससे क्या होता है कि यह ज्वलनशील है। क्या होता है? यह ज्वलनशील है। जो प्लास्टिक है क्या है? ज्वलनशील है। इसी गुण के कारण इसका उपयोग बहुत वस्तुओं पर परत चढ़ाने में किया जाता है। इसी गुण के कारण क्या होता है कि इसका उपयोग बहुत वस्तुओं पर, बहुत ऐसे वस्तु हैं, इसका उपयोग, प्लास्टिक का उपयोग उस पर परत चढ़ाने में किया जाता है। आगे आप लोग देखेंगे रासायनिक रूप से संतृप्त हाइड्रोकार्बनों जैसे एथिलीन, एसिटिलीन आदि के उच्च अणुभार के बहुलक प्लास्टिक पदार्थ होते हैं। यदि प्लास्टिक का डिफिनेशन की बात करें तो क्या है, रासायनिक रूप से असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जैसे एथिलीन, एसिटिलीन आदि के उच्च अणुभार, उच्च अणुभार के बहुलक प्लास्टिक होते हैं। क्या होते हैं? प्लास्टिक पदार्थ होते हैं, जैसे बैकेलाइट, बैकेलाइट, नायलॉन, प्लास्टिक के ये सब नाम हैं, बैकेलाइट, नायलॉन, पॉलीथीन, टेफ्लॉन आदि। इन सभी प्रकार की प्लास्टिकों में कुछ भिन्नता होती है। जो ये प्लास्टिक आप देख रहे हैं, ये सभी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्लास्टिक हैं। इन सभी प्लास्टिकों में एक दूसरे में भिन्नता होता है। कुछ प्लास्टिक की वस्तुएँ गर्म करने पर तुरंत पिघल जाती हैं। कुछ प्लास्टिक की ऐसी वस्तुएँ होती हैं जो गर्म करने पर तुरंत पिघल जाती हैं। प्लास्टिक की बाल्टी, कुछ प्लास्टिक पर ऊष्मा का कम प्रभाव होता है। कुछ प्लास्टिक ऐसे होते हैं जिस पर ऊष्मा अर्थात गर्म करने पर उस पर कम प्रभाव पड़ता है। जैसा कि आप देखें कि जो वस्तुएँ गर्म करने पर पिघल जाती हैं वो क्या है, प्लास्टिक की बाल्टी। लेकिन कुछ वस्तुएँ ऐसी हैं जिन पे ऊष्मा का प्रभाव यानी गर्मी का प्रभाव कम होता है, जैसे कुकर के हैंडल। स्टूडेंट, कुकर का जो हैंडल होता है वो गर्म होता है लेकिन पिघलता नहीं है। गर्म भी उतना ज़्यादा नहीं होता है जितना कि अन्य प्लास्टिक होता है। आदि आसानी से नहीं पिघलते, ये सब आसानी से नहीं पिघलते अर्थात नहीं पिघलते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करते हैं शब्द ज्ञान का। शब्द ज्ञान में क्या है, प्लास्टिक एक विशेष प्रकार का बहुलक है। जो प्लास्टिक है वह एक विशेष प्रकार का बहुलक है, ठीक है, वह एक बहुत विशेष प्रकार का बहुलक है। आगे देख पा रहे हैं आप लोग प्लास्टिक के प्रकार, जो कि प्लास्टिक के प्रकार के बारे में हम लोग और अच्छे से अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। प्लास्टिक का प्रकार क्या है, प्लास्टिक की कठोरता तथा गलनांक के आधार पर इन्हें दो भागों में बांटा जाता है। यदि उसके कठोरता और गलनांक के आधार पर देखा जाए तो प्लास्टिक को कितने भागों में बांटा जाता है, दो भागों में। जैसा कि आप लोग आगे पढ़ेंगे थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के बारे में, और अच्छे से प्लास्टिक के बारे में क्लियर हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। स्टूडेंट, आप उन सभी अपने सहपाठियों को बताइए जो कि अभी तक ग्रुप से नहीं जुड़ पाए हैं, उनको बताइए कि ऑनलाइन पढ़ाई शुरू हो गया है, आप सभी लोग जुड़ें और ऑनलाइन पढ़ाई का आनंद लें। बस, धन्यवाद दोस्त।
आज के लिए बस इतना ही। और मैं ये भी बताना चाहूँगा कि यदि हमारा चैनल अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाले आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आसानी से मिलता रहे। ठीक है स्टूडेंट, चैनल का नाम है Quiver96 और आपको सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबाना है। Thank you, thank you so much.